राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Fertilizer ExperT में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही अच्छे और शानदार टॉनिक के बारे में। ये किसान भाइयों निकाला है धानुका कंपनी ने। ये धानुका कंपनी ने जो हमारा टॉनिक निकाला है इसका नाम है किसान भाइयों धनवर्षा, और इसे आप सिक्स इन वन के नाम से इसे मार्केट से खरीद सकते हैं। इसके बारे में, धनवर्षा टॉनिक के बारे में ए टू जेड कंप्लीट जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, जिससे कि किसान भाइयों आपको एक सही और अच्छी जानकारी मिल सके। क्या इसकी डोज रहेगी, कौन-कौन सी फसलों पर आप इसका उपयोग कर सकते हैं, इसके क्या फ़ायदे हमें देखने को मिलते हैं, साथ ही साथ यदि इसका उपयोग करते हैं क्या हमें कुछ नुकसान होंगे या फिर नहीं होंगे, इसकी रेन एक्टिविटी कैसी है, यानी कि बरसात में इसके कैसे रिजल्ट मिलते हैं, क्या किसी अन्य फंगिसाइड, कीटनाशक या फिर एनपीके के साथ हम इसे मिला करके स्प्रे कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे, क्या इसकी डोज है, क्या इसकी कीमत है, यानी कि कुल मिलाकर के ए टू जेड कंप्लीट जानकारी की वीडियो ये होने वाली है। तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें, जिससे कि आपको एक सही और अच्छी जानकारी मिल सके। यदि आप किसी और टॉनिक के ऊपर या किसी और फंगिसाइड, कीटनाशक के ऊपर कोई अन्य जानकारी चाहते हैं तो उसका नाम नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं, जिससे कि आपके अनुसार भी वो वीडियो बना करके मैं आपको दे सकूं। बीच में कुछ किसान भाइयों ने मुझे कमेंट किए थे, उनके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। आप दोबारा कमेंट कर सकते हैं इस वीडियो के नीचे। जो भी वीडियो आप बताएंगे वो वीडियो बना करके दो से तीन दिन के अंदर चैनल पर अपलोड कर दी जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक, धानुका कंपनी का Dhanvarsha six in one tonic. Dhanvarsha tonic किसान भाइयों एक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है। यह किसान भाइयों एक ऑर्गेनिक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर यानी कि ऑर्गेनिक तरीके से ये कार्य हमारी फसलों के ऊपर करता है। इसके अंदर किसान भाइयों आपको amino acid और पेप्टाइड्स मिल जाते हैं। इन दोनों के साथ साथ किसान भाइयों इसके अंदर बहुत सारे जो सूक्ष्म तत्व होते हैं, जो सूक्ष्म माइक्रो तत्व होते हैं, जो हमारी फसलों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, वो भी किसान भाइयों इसके अंदर दिए गए हैं। यानी कि इसके अंदर आपको नाइट्रोजन मिल जाता है, फास्फोरस मिल जाता है, पोटेशियम मिल जाता है, मैग्नीशियम मिल जाता है, कैल्शियम इसके अंदर मिल जाता है, मैग्नीज इसके अंदर मिल जाता है, मोलिब्डेनम इसके अंदर मिल जाता है, कॉपर इसके अंदर मिलता है, बोरोन इसके अंदर मिलता है, जिंक, आयरन और सल्फर, ये सभी भी किसान भाइयों इसके अंदर दिए गए। यानी कि एक पौधे के विकास के लिए जितने भी तत्वों की, जितने भी सूक्ष्म तत्वों की आवश्यकता पड़ती है या द्वितीयक पोषक तत्वों की आवश्यकता पड़ती है, मुख्य पोषक तत्वों की आवश्यकता पड़ती है, वे सभी तत्व जो हैं किसान भाइयों धानुका के धनवर्षा टॉनिक के अंदर दिए गए हैं, जो हमारी फसल पे बहुत ही अच्छी तरीके से कार्य कर लेता है। यदि किसी किसान भाई ने इसका उपयोग किया है और उन्हें अच्छे रिजल्ट मिले हैं या फिर बुरे रिजल्ट मिले हैं, वे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि उन्हें धानुका के धनवर्षा टॉनिक का कैसा रिजल्ट देखने को मिला है।
अब बात करते हैं किसान भाइयों कौन कौन सी फसलों पे आप धनवर्षा के टॉनिक का उपयोग कर सकते हैं। तो इसका उपयोग किसान भाइयों आप मिर्च पे कर सकते हैं, टमाटर पे कर सकते हैं, तोरी पे कर सकते हैं, लौकी पे कर सकते हैं, भिंडी पे भी कर सकते हैं, गिलकी के पे भी कर सकते हैं, गन्ना, धान, गेहूँ, जितनी भी तरह की किसान भाइयों हमारी सब्जी वर्गीय फसलें हैं सभी पर आप इसका उपयोग कर सकते हैं। जितनी भी प्रकार की हमारी फल वर्गीय फसलें हैं उन पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। कुल मिलाकर के कहना यह है कि लगभग लगभग आप सभी फसलों पर इसका उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि किसान भाइयों इसके अंदर वो सभी सूक्ष्म पोषक तत्व और मुख्य पोषक तत्व और द्वितीय पोषक तत्व दिए गए हैं जो हमारी फसलों के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होते हैं। अब बात करते हैं किसान भाइयों इसके क्या-क्या बेनिफिट, इसके क्या-क्या फ़ायदे हमारी फसलों के ऊपर देखने को किसान भाइयों मिल जाते हैं। तो किसान भाइयों हमारी फसलों के अंदर किसी भी यदि पोषक तत्व की कमी होती है और इसका उपयोग हम कर देते हैं तो हमारी फसल के अंदर उन पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाती है और हमारी फसल जो है अच्छी तरीके से ग्रोथ करना, उसकी बढ़वार होनी शुरू हो जाती है। यदि आप dhanuka टॉनिक का उपयोग करते हैं तो इससे किसान भाइयों जो क्लोरोफिल की मात्रा होती है वो बढ़ जाती है, फल और फूलों की संख्या भी हमारे पौधे के अंदर बढ़नी शुरू हो जाती है यदि आप इसका उपयोग अपनी फसल के ऊपर करते हैं तब। इसका स्प्रे करने के बाद यदि आपके खेत के अंदर फूलों की गिरावट बार बार हो रही है, फल बार बार गिरते हैं, या आपको ऐसा लगता है कि फूलों की संख्या लगातार धीरे धीरे कम होती चली जा रही है, तो उस कंडीशन में भी यदि आप धान धनवर्षा टॉनिक का उपयोग कर लेते हैं, इसकी मात्रा अपने खेत के अंदर डाल देते हैं, इसका स्प्रे कर देते हैं, तो फल ना ही तो फूल झड़ेंगे आपके खेत के अंदर और ना ही फल झड़ेंगे, और अच्छी तरीके से फल और फूलों की संख्या को बढ़ाने में यह किसान भाइयों आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। इसके साथ साथ किसान भाइयों हमारे पौधे के अंदर रोग जो लगते हैं, रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाता है, उसकी ताकत को बढ़ाता है, इसके जड़ों के विकास में काफ़ी ज़्यादा महत्व कर वो महत्वता देता है। यानी कि पौधे की जड़ों का विकास यदि अच्छी तरीके से नहीं हो रहा है और आपने धनवर्षा टॉनिक का उपयोग किया है तो जड़ों का विकास भी अच्छे से होगा, पौधे की ग्रोथ भी अच्छे से होगी, पौधा आपका बिल्कुल हरा भरा रहेगा और अच्छी तरीके से आपका पौधा जो है फल और फूल बना करके आपको देगा। आपके खेत के अंदर तेजी के साथ जो रोगों का अटैक चल रहा होता है, चाहे वो फंगस का हो चाहे वो कीटों का हो, उस पर भी किसान भाइयों काफ़ी ज़्यादा हद तक रोकथाम करने में आपकी ये काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकता है। क्योंकि जब पौधा हमारा बिल्कुल ताकतवर रहेगा तो उसके अंदर जो है बीमारी एकदम तेज़ी के साथ नहीं लगती है। और यदि हमारे पौधे के अंदर सभी सूक्ष्म पोषक तत्व या तत्वों की किसी भी तत्व की एक कमी आ जाती है तो पौधे के अंदर फिर रोग भी किसान भाइयों जल्दी लगने शुरू हो जाते हैं। तो अपनी फसल को आप एक बार इसका स्प्रे करके देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों इसके साथ साथ इसकी डोज की कि प्रति एकड़ इसकी कितनी डोज आपको लेनी है। यदि प्रति पंप की बात करूं तो कितनी मात्रा लेनी है और प्रति लीटर की बात करें तो कितनी मात्रा लेकर के आप इसका स्प्रे अपनी फसलों के ऊपर कर सकते हैं। तो दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से किसान भाइयों आपको इसका उपयोग करना है अपने खेत के अंदर, जिससे कि आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाए। यानी कि 15 लीटर वाले पंप की बात करूं तो 30 एम एल आपको धनवर्षा टॉनिक लेना है और तब आपको इसका स्प्रे करना है। यदि प्रति एकड़ की बात की जाए तो किसान भाइयों लगभग लगभग आपको 250 से 300 एमएल के आसपास धनवर्षा टॉनिक को लेना होगा और तब इसका स्प्रे आपको अपनी फसल के ऊपर करना होगा, जब आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अब साथ ही साथ किसान भाइयों बात कर लेते हैं इसकी कीमत की, कि इसकी कितनी कीमत मार्केट में मिलने वाली है। तो इसकी जो कीमत किसान भाइयों आपको मिलेगी वो लगभग 100 एमएल का जो पैक आपको देखने को मिलता है ये 140 से लेकर के 170 रुपए के आसपास मार्केट में देखने को मिल जाएगा। आपके यहाँ पर इसके क्या रेट है नीचे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। अब बात करते हैं किसान भाइयों इसका जो स्प्रे हमें करना है वो किस समय पर करना है जिससे इसके हमें ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएं। तो इसका रिजल्ट किसान भाइयों हमेशा आप शाम को तीन बजे के बाद यदि करेंगे तो ज़्यादा अच्छे शानदार रिजल्ट ये आपको निकाल करके दे सकता है। अब बात करते हैं किसान भाई कौन कौन से कीटनाशक के साथ हम इसे मिला सकते हैं या नहीं मिला सकते, किसी फंगीसाइड के साथ आप इसे मिला सकते हैं या नहीं, या फिर एनपीके के साथ इसे मिला करके आप इसका उपयोग अपनी फसलों में कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते। तो मैं आपको बिल्कुल क्लियरली बता दूं कि आप यदि किसी भी फंगीसाइड के साथ धनवर्षा टॉनिक को मिला करके इसका स्प्रे करेंगे तो आपको 60 से लेकर 70 परसेंट रिजल्ट के आसपास ही देखने को मिलते हैं। इससे ज़्यादा रिजल्ट देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये जो है दोनों आपस में साइड इफेक्ट इनका हो जाता है, इन दोनों में आपस में क्रिया होती है और आपको अच्छे रिजल्ट देखने को नहीं मिलेंगे। तो जब भी आपको इसका स्प्रे करना है सिंगल वे में ही आप इसका स्प्रे करें कि सिर्फ आप धनवर्षा टॉनिक का स्प्रे करेंगे तब आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। यदि कीटनाशक के साथ बात करूं तो किसी भी कीटनाशक के साथ मिला करके आप इसका स्प्रे नहीं करेंगे, इसका स्प्रे आपको अकेले करना है, तभी आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट किसान भाइयों देखने को मिलेंगे। तो मेरा आपसे निवेदन है कि सिर्फ धनवर्षा टॉनिक का आप स्प्रे करें, इसके साथ में किसी भी टॉनिक को, किसी फंगिसाइड को, किसी कीटनाशक को मिला करके उपयोग में ना लाएं। बात करते हैं इसका स्प्रे करने के बाद यदि चार से छः घंटे के बाद बरसात हो जाती है तब भी ये आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट निकाल करके दे सकता है। तो इस तरीके से किसान भाइयों धानुका प्राइवेट जो हमारी ये कंपनी आती है इसका आप धनवर्षा टॉनिक ले सकते हैं और इसका स्प्रे अपनी फसलों पे करके आप अच्छा परिणाम, अच्छे रिजल्ट अपनी फसल से निकाल सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लें।